नमस्ते, वेलकम, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके प्यारे चैनल लक्ष्य विजय में और मैं RAJESH SIR 12 July के एक नए सूर्योदय के साथ में आपको एक नए दिन में और जीवन के एक नए उजाले में स्वागत करता हूँ। 12 July की महत्वपूर्ण घटनाओं की ओर चलते हैं तो आज ही के दिन अठारह सौ पंचानबे वर्ष में दुर्गा प्रसाद खत्री जी का जन्म बनारस में हुआ था। दुर्गा प्रसाद खत्री हिंदी उपन्यास के प्रसिद्ध लेखकों में से हैं और दुर्गा प्रसाद खत्री के जो पिताजी थे उनका नाम था देवकी नंदन खत्री। वही देवकी नंदन खत्री जो तिलिस्म पर उपन्यास लिखने के लिए प्रसिद्ध हैं, वही देवकी नंदन खत्री जिनका एक बहुत ही प्रसिद्ध उपन्यास रहा है जिसका नाम था चंद्रकांता। और वही चंद्रकांता जो एक ज़माने में टीवी के जिस पर टीवी का सीरियल बना और बड़ा मशहूर हुआ था और छोटे में संभवतः आप लोगों ने भी देखा होगा, हम लोगों ने तो देखा ही था भाई। तो देवकी नंदन खत्री जैसे लेखक तिलिस्मी उपन्यासकार के पुत्र हुआ करते थे। दुर्गा प्रसाद जी ने दो दर्जन से अधिक उपन्यास लिखे हैं और इनके उपन्यास चार प्रकार के हैं। जैसे कुछ उपन्यास इनके तिलिस्म पर लिखे गए हैं जो कि प्रेरणा इनको इनके पिताजी से मिला। कुछ जासूसी उपन्यास हैं, कुछ सामाजिक घटनाओं को लेकर हैं और कुछ संभाव्य, मतलब ऐसा हो सकता है, संभाव्य घटनाओं पर आधारित उपन्यास हैं। तिलिस्म उपन्यास में दुर्गा प्रसाद खत्री जी ने अपने पिताजी की बड़ी सूक्ष्मता के साथ अनुकरण किया। पिताजी लिखाई करते थे। दुर्गा प्रसाद ने उपन्यास लहरी, रणभेरी जैसे दो पत्रिकाओं का संपादन भी किया है। और जिस वक्त दुर्गा प्रसाद खत्री जी बड़े हो रहे हैं, लेखन का ये कार्य कर रहे हैं, उस वक्त देश स्वतंत्रता आंदोलन का या राष्ट्रीय आंदोलन के दौर से गुजर रहा है। बंगाल का विभाजन हो चुका है, स्वदेशी आंदोलन चल चुका है, होम रूल लीग चल रहा है, साथ ही साथ नॉन कॉपरेशन जैसे मूवमेंट भी शुरू हो गए, तो इसका भी प्रभाव पड़ा। साथ ही साथ क्रांतिकारी आंदोलन का भी प्रभाव पड़ा। और जो दुर्गा प्रसाद जी ने अपने जासूसी उपन्यास लिखे थे, उन जासूसी उपन्यासों का आधार भी जो था वो ये क्रांतिकारी घटनाएँ थीं। प्रतिशोध, लाल पंजा, रक्तमंडल, सफेद शैतान जासूसी उपन्यास थे इनके प्रसिद्ध, जो कि राष्ट्रीय भावना से ओतप्रोत थे और जिनमें भारतीय क्रांतिकारी आंदोलन को देखा जा सकता है कि किस प्रकार से इस आंदोलन को किया गया। क्रांतिकारी घटनाएँ भी तो एक प्रकार की जासूसी घटनाएँ थी भारत में।
उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा, पसंद आएगा। और वीडियो अगर अच्छा लगता है, पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।